Air India के फ्लाइट में महिला पर पेशाब करने के मामले में Shankar Mishra को गिरफ्तार कर लिया गया है। घटना के बयालीस दिन बाद शंकर को पुलिस ने बेंगलुरु से गिरफ्तार किया है। इसके बाद पुलिस शंकर को सात नवंबर को दिल्ली लेकर पहुंची। यहां दिल्ली पुलिस ने उसे पटियाला हाउस कोर्ट में पेश किया, जहां से आरोपी Shankar Mishra को चौदह दिनों की न्यायिक हिरासत में भेज दिया गया है। दिल्ली पुलिस ने इस मामले में आरोपी शंकर के खिलाफ I P C की धारा तीन सौ चौवन, दो सौ चौरानवे, पाँच सौ नौ और पाँच सौ दस के तहत केस दर्ज किया है। शंकर पर सार्वजनिक स्थान पर अश्लील हरकत करने समेत चार आरोप लगे हैं। एक्सपर्ट्स की माने तो दर्ज धाराओं के तहत आरोपी को कोर्ट में एक से पाँच साल तक की सजा सुनाई जा सकती है। बता दें कि I P C की धारा दो सौ चौरानवे के मामले में तीन महीने की जेल या जुर्माना या दोनों का प्रावधान है। तीन सौ चौवन एक गैर जमानती धारा है और इसके तहत तीन से सात साल तक की सजा के साथ जुर्माने का प्रावधान है, जबकि पाँच सौ नौ के तहत एक से तीन साल तक की सजा हो सकती है। पाँच सौ दस में चौबीस घंटे की सजा या जुर्माना या दोनों हो सकता है। इससे पहले air india ने अपने लेवल से कार्रवाई करते हुए आरोपी शंकर पर तीस दिनों का बैन लगा दिया था। घटना छब्बीस नवंबर की है। air india की फ्लाइट न्यूयॉर्क से दिल्ली आ रही थी। सफर के दौरान फ्लाइट में ही आरोपी Shankar Mishra ने सत्तर साल की एक बुजुर्ग महिला पर पेशाब कर दिया था। मामले को तूल पकड़ता देख डी जी सी ए यानी directorate general of civil aviation हरकत में आ गई। डी जी सी ए ने सख्ती दिखाते हुए इस मामले में air india को नोटिस भी जारी किया। air india ने इससे पहले पाँच जनवरी को डी जी सी ए को रिपोर्ट भी सौंपी थी, जिसमें एयरलाइंस ने ये सफाई दी थी कि आखिर क्यों घटना के एक महीने से ज्यादा बीतने के बाद भी शिकायत दर्ज नहीं की गई। हालांकि बाद में air india ने आरोपी के खिलाफ दिल्ली के पालम पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज करवा दी, जिसके बाद मिश्रा की तलाश शुरू हुई। दिल्ली पुलिस ने उसे धर दबोचने के लिए टीमों का गठन किया। आखिरकार Shankar Mishra को घटना के बयालीस दिन बाद पुलिस ने बेंगलुरु से गिरफ्तार कर लिया। बता दें कि Shankar Mishra मुंबई का रहने वाला है। वो वेल्स फार्गो कंपनी में वाइस प्रेसिडेंट था। ये कंपनी अमेरिका की एक मल्टीनेशनल फाइनेंशियल सर्विसेज कॉरपोरेशन से जुड़ी हुई है। पेशाब कांड में नाम आने के बाद कंपनी ने शंकर को निकाल दिया था। कंपनी ने बाकायदा बयान जारी कर कहा है कि वेल्स फार्गो अपने कर्मचारियों से पेशेवर और निजी तौर पर उच्च व्यवहार की उम्मीद करता है। हमें ये आरोप बहुत ही परेशान करने वाले लगे। इस शख्स को वेल्स फार्गो से टर्मिनेट कर दिया गया है। हम इस मामले में जांच में पूरी तरह से सहयोग कर रहे हैं।